फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश राइटर Virginia Woolf की एक फ़ेमस नॉवेल के बारे में, जिसका नाम है To the Lighthouse. इसे 1925-1927 के बीच में लिखा गया था और इसे पब्लिश किया गया था 1927 में। फ्रेंड्स, जब ये नॉवेल लिखी गई थी तब मॉडर्निस्ट पीरियड चल रहा था और साथ ही ये जो नॉवेल है ये एक stream-of-consciousness नॉवेल है, यानी इस नॉवेल में लोगों के इमोशंस को ज़्यादा बताया गया है, जो स्टोरी के प्लॉट हैं उस पर कम ध्यान दिया गया है, सेटिंग पर कम ध्यान दिया गया है, जबकि जो कैरेक्टर के इमोशंस और फीलिंग्स हैं उनका एक दूसरे से जो रिलेशन है उस पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है। फ्रेंड्स, ये जो स्टोरी है ये बहुत ही ज़्यादा फेमस रही है, ये नॉवल बहुत फेमस रही है और बहुत ही स्पेशल है अपनी इस कहानी के लिए। किस तरह से गहराई के साथ यहाँ पर Virginia Woolf ने बताया है कि एक फैमिली के अलग-अलग कैरेक्टर्स हैं, उनकी सोच में भले ही फ़र्क है लेकिन सभी आपस में प्यार से रहते हैं, लेकिन एक दूसरे को समझने में कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं और पूरी स्टोरी इसी के अराउंड घूमती है। फ्रेंड्स, Virginia Woolf का पूरा नाम था एडलिन Virginia Woolf. उनका जन्म हुआ था 25 जनवरी 1882 में और उनकी डेथ हुई थी 28 मार्च 1941 में। वो एक इंग्लिश राइटर थी और ट्वेंटियथ सेंचुरी मॉडर्निस्ट ऑथर थी, यानी कि जो मॉडर्निस्ट पीरियड था उसमें उनका एक बहुत बड़ा रोल था, बहुत पावरफुल, बहुत एमिनेंट रही थी। साथ ही वो अपनी stream-of-consciousness जो नैरेटिव डिवाइस है उसके लिए जानी जाती थी, यानी ज़्यादातर जो उनकी नॉवेल्स हुआ करती थी, जो उनके वर्क्स थे, उनमें stream-of-consciousness का यूज़ हुआ करता था। इनकी फेमस वर्क्स में Mrs Dalloway, To the Lighthouse, Orlando, a Room of One's Own, The Waves, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस स्टोरी को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो नॉवेल है ये तीन हिस्से में बांटा गया है। पहले हिस्से का नाम है द विंडो, दूसरे पार्ट का नाम है टाइम पासेस और जो लास्ट पार्ट है उसका नाम है द Lighthouse. फ्रेंड्स, इसमें जो द विंडो है इसमें ज़्यादातर जो कैरेक्टर्स हैं, जो फैमिली है, उनके बीच में कैसे कनेक्शन है ये बताया गया है। जो सेकंड पार्ट है टाइम पासेस, ये बहुत ही छोटा है, काफ़ी कम पेजेस हैं इसमें, कम चैप्टर्स हैं और इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि 10 साल के भीतर क्या कुछ हुआ उस फैमिली के मेंबर्स के साथ। और फिर जो Lighthouse है ये इस स्टोरी का, इस नॉवल का एंडिंग पॉइंट है, जहाँ बताया जाता है कि आखिरकार एंड में जाकर जितने भी बचे हुए कैरेक्टर्स हैं इन्होंने अपनी लाइफ में क्या कुछ एकम्प्लिश किया और कैसे अपने बीच के रिलेशंस को सही किया।
तो फ्रेंड्स, अब स्टोरी पर आते हैं। इस स्टोरी की शुरुआत होती है आइल ऑफ स्काई में, जहाँ पर एक समर हाउस है जो कि Ramsay फैमिली का बिलोंग करता है, यानी यहाँ पर Ramsay परिवार छुट्टियाँ मनाने के लिए आता है। अब यहाँ जो मिस्टर Ramsay और मिसेस Ramsay हैं और साथ ही इनके आठ बच्चे हैं। अब ये स्टोरी आगे बढ़ती है और ये जो मिस्टर और मिसेस Ramsay हैं, इनका जो सबसे छोटा बेटा है जेम्स, वो ज़िद करता है कि इनके ये जो समर हाउस है इसके बगल में एक लाइट हाउस है और ये वहाँ घूमने जाना चाहता है। फ्रेंड्स, लाइट हाउस आप लोगों को पता ही होगा, समुद्र के किनारे एक बड़ा सा टावर बनाया जाता है और उसके ऊपर लाइट्स लगाई जाती हैं और वो लाइट्स जो हैं वो रात के समय में शिप्स को रास्ता दिखाने के काम आती हैं। तो ये जो जेम्स है ये अपने फादर मदर से रिक्वेस्ट कर रहा है कि हमें वो लाइट हाउस देखने या वो लाइट हाउस घूमने जाना चाहिए। अब ये जो मिसेस Ramsay हैं ये कहती हैं कि ठीक है, हम होगा तो अगले दिन जाएंगे लाइट हाउस देखने, लेकिन जो मिस्टर Ramsay हैं ये कहते हैं कि शायद कल वेदर सही ना हो और इसलिए हो सकता है कि हम लाइट हाउस देखने नहीं जा पाएँ। फ्रेंड्स, ये बात भी यहाँ जाननी होगी कि ये जो समर हाउस है जहाँ ये पूरी फैमिली रह रही है, वहाँ से लाइट हाउस भले ही बहुत पास है, लेकिन जो रास्ता है वो समुद्र से होकर जाता है, यानी उन्हें नाव में बैठकर जाना होगा। और मिस्टर Ramsay यही सोच रहे हैं कि अगर वेदर ख़राब हुआ, समुद्र में तूफान आ गया, तो ट्रैवल करना समुद्र से शायद सही नहीं रहेगा। अब फ्रेंड्स, ये जो जेम्स है ये बड़ा नाराज़ हो जाता है ये बात सुनकर, सोचता है कि मेरी माँ तो बहुत अच्छी है, वो चाहती है मुझे घुमाना, लेकिन मेरे फादर जो हैं वही बहुत खड़ूस हैं और मुझे कहीं ले जाना नहीं चाहते। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर जो राइटर हैं वो हमें बताती हैं कि मिस्टर और मिसेस Ramsay ये दोनों भले ही एक कपल हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट हैं। यानी जो मिस्टर Ramsay हैं ये एक फिलोसफिकल मैन हैं, ये अपनी फैमिली से, अपनी वाइफ से बहुत प्यार ज़रूर करते हैं, लेकिन कभी ये प्यार दिखा नहीं पाते हैं। वहीं दूसरी तरफ मिसेस Ramsay जो हैं वो एक रियलिस्टिक वुमेन है और अपने फैमिली से बहुत प्यार करती हैं, अपने बच्चों को बहुत पसंद करती हैं और ये बात दिखाने में, उन्हें जताने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ तक कि एक बात और कही जा सकती है कि मिसेस Ramsay जो हैं वो ही पूरे परिवार को जोड़ कर रखती हैं, एक बहुत ही अच्छी वाइफ और एक बहुत ही अच्छी मदर हैं वो। तो अब ये मिस्टर और मिसेस Ramsay जो हैं ये आपस में थोड़ी सी बहस कर लेते हैं कि बच्चे का दिल इस तरह से नहीं तोड़ना चाहिए, लेकिन मिस्टर Ramsay फिर उठ कर के वहाँ से चले जाते हैं और ये बात वहीं पे ख़त्म हो जाती है।
अब फ्रेंड्स, ये जो मिस्टर और मिसेस Ramsay अपने बच्चों के साथ यहाँ घूमने आए हैं तो ये अकेले नहीं हैं, इनके साथ और भी कुछ लोग आए हुए हैं। और सबसे पहले इन सब के बीच में जो पहली कैरेक्टर है उसका नाम है लिली ब्रिस्को। फ्रेंड्स, ये जो लिली है ये एक यंग वुमेन है और ये एक पेंटर है, यानी कि ये एक पेंटिंग बनाना चाहती है और बहुत ज़्यादा एम्बिशियस है अपनी लाइफ को लेकर के आगे चलकर ये एक बड़ी पेंटर बनना चाहती है। सेकंड जो कैरेक्टर जहाँ आया हुआ है इस समर हाउस में उसका नाम है उसका नाम है चार्ल्स टैंसले। ये जो चार्ल्स टैंसले है ये मिस्टर Ramsay का स्टूडेंट है और मिस्टर Ramsay को एक बहुत फादर फिगर या एक गॉडली फिगर की तरह देखता है, हमेशा उनकी तारीफ़ करते रहता है। और मिसेस Ramsay को ये पसंद नहीं है क्योंकि उसे लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो चार्ल्स है ये बहुत खुद में ही खोया रहता है और बिल्कुल चार्मलेस है। नेक्स्ट जो इनके साथ रहने आए हुए हैं उनका नाम है विलियम बैंक्स, जो कि एक बैचलर हैं और ये मिस्टर और मिसेस Ramsay के ओल्ड फ्रेंड हैं। ये जो मिसेस Ramsay हैं ये चाहती हैं कि लिली की शादी विलियम बैंक्स से हो जाए, यानी ये लिली को समझाती हैं कि तुम्हारी भी अब अच्छी खासी एज हो गई है, तुम भी एक काम करो, शादी कर लो और अपनी लाइफ में सेटल हो जाओ। लेकिन ये जो लिली है ये अभी शादी नहीं करना चाहती है, जैसा मैंने पहले ही कहा ये एक पेंटर बनना चाहती है, तो ये मिसेस Ramsay की बात को टाल देती है। अब फ्रेंड्स, इस तरह से थोड़ा समय बीत जाता है और ये पूरी फैमिली जो है ये डिनर करती है। डिनर के बाद जो छोटे बच्चे रहते हैं मिस्टर एंड मिसेस Ramsay के, ये सोने चले जाते हैं और बाकी के लोग जो हैं ये अपने अपने कामों में बिज़ी हो जाते हैं। अब मिस्टर Ramsay जो हैं वो बैठ कर के बुक्स पढ़ रहे हैं, मिसेस Ramsay भी उन्हीं के पास आकर के बैठ जाती हैं अपने हस्बैंड के पास। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक और बात जानने वाली है और वो ये है कि मिस्टर और मिसेस Ramsay के बीच में 11 इयर्स का डिफरेंस है, यानी बहुत बड़ा एज गैप है उन दोनों के बीच में, और इसलिए उनके बीच में हमेशा बातें जो हैं वो नॉर्मली नहीं हो पाती, कभी-कभी ऑकवर्ड हो जाती हैं। अब चूंकि ये दोनों अकेले बैठे हैं तो मिस्टर Ramsay अपनी वाइफ से कहते हैं कि वो चाहते हैं कि उनकी वाइफ उन्हें I love you कहे, लेकिन चूंकि थोड़ा ऑकवर्ड हो जाता है तो मिसेस Ramsay डायरेक्टली तो उनसे ये नहीं कहती हैं, लेकिन घुमा फिरा के ये बात कह देती हैं कि वो उन्हें पसंद करती हैं, उनसे प्यार करती हैं। और इस तरह से फ्रेंड्स वो रात का समय वहाँ ख़त्म हो जाता है और यहीं पर ये जो फर्स्ट पार्ट है नॉवल का, द विंडो, ये भी यहीं ख़त्म हो जाता है। यानी इस हिस्से में हमें सिर्फ ये बताया गया कि कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं, उनके कैसे एम्बिशंस हैं, वो उनका बिहेवियर कैसा है और ये जो फैमिली है इनका बिहेवियर कैसा है। अब फ्रेंड्स यहाँ से एक सेकेंड पार्ट स्टार्ट होता है जिसका नाम है टाइम पासेस और इसमें 10 साल का एज गैप दिखाया गया है। फ्रेंड्स, इन 10 सालों में क्या होता है तो सबसे बड़ी बात ये कि मिसेस Ramsay जो हैं उनकी डेथ हो जाती है और उनकी मौत का पूरे परिवार पे बड़ा बुरा असर पड़ता है। वो पूरे परिवार को बांध कर रखती थीं, तो उनकी डेथ से सभी शॉक्ड हो जाते हैं।
साथ ही मिस्टर और मिसेस रैमसे, ये दोनों जो हैं, इनका बड़ा बेटा जो था एंड्रयू रैमसे, वो वर्ल्ड वॉर वन में एक बहुत ही ब्रेव सोल्जर था और इसके दौरान उसकी डेथ हो जाती है, यानी वो वर्ल्ड वॉर में शहीद हो जाता है। इसके बाद जो मिस्टर एंड मिसेस रैमसे की एक डॉटर है जिसका नाम है प्रू रैमसे, उसकी शादी होती है और चाइल्ड बर्थ के दौरान, यानी जब लेबर पेन शुरू होता है उस दौरान उसके और उसके बच्चे की भी डेथ हो जाती है। यानी तीन कैरेक्टर्स ऐसे हैं जिनकी डेथ हो जाती है। और मिस्टर रैमसे जो हैं, चूँकि ये कभी अपने परिवार से ज़्यादा घुल मिल कर नहीं रहते थे, इनका कनेक्शन तो मेजर अपनी बीवी के साथ ही था, तो ये बड़े दुखी हो जाते हैं अपनी वाइफ के डेथ से, इन सभी चीज़ों के डेथ से। साथ ही जो बाकी के बच्चे हैं वो भी बड़े हो जाते हैं, अपने अपनी लाइफ में बिज़ी हो जाते हैं और उस समर हाउस को जहां इन्होंने छुट्टियां मनाई थी कभी, इसे सब भूल जाते हैं। यहाँ तक कि वो जो समर हाउस है उसकी जो केयर टेकर थी, जिनका नाम था मिसेस मैकनैब, वो भी उसकी केयर करना छोड़ देती हैं। दस सालों में वहाँ कोई नहीं आया है और धीरे धीरे वो समर हाउस जो है वो वीरान हो चुका है। लेकिन एक दिन मिसेस मैकनैब को एक न्यूज़ मिलती है, एक लेटर मिलता है जिसमें मिस्टर रैमसे उनसे कहते हैं कि वो और उनकी फैमिली और उनके कुछ फ्रेंड्स जो हैं वो दोबारा से ये समर हाउस विज़िट करने वाले हैं। तो वो उनसे कहते हैं कि सारी तैयारियां कर लें, घरों को साफ़ सफाई जो करनी है वो करके रखें। और मिसेस मैकनैब कुछ और विमेन फ्रेंड्स की मदद से घर को वापस से साफ़ करती हैं, उसे रहने लायक बना लेती हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर थर्ड पार्ट स्टार्ट होता है To the Lighthouse. इसमें क्या होता है कि मिस्टर रैमसे अपने बच्चों के साथ फिर से वापस आते हैं इस समर हाउस में और साथ ही उनके साथ वापस आती है लिली, वो लिली जो पेंटर थी। और फ्रेंड्स यहाँ पर बताया जाता है कि इन सब के वापस आने का कुछ ना कुछ मकसद था और वो मकसद क्या था, तो सबसे पहले बताया जाता है लिली के बारे में। लिली जब दस साल पहले यहाँ आई थी तो वो एक पेंटिंग बना रही थी और वो पेंटिंग उसने अधूरा छोड़ दिया था। उसे वापस लौटना पड़ा बाकी पूरे रैमसे परिवार के साथ और वो पेंटिंग अधूरी छूट गई थी और पिछले दस सालों से वो पेंटिंग वहीं उस समर हाउस में पड़ी हुई थी। तो लिली वापस आई है उस पेंटिंग को कंप्लीट करने के लिए। साथ ही जब ये रैमसे परिवार वहाँ पहुँचता है तो मिस्टर रैमसे अपने बच्चों से कहते हैं, जेम्स से और अपनी एक बेटी से कहते हैं कि कल हम लाइट हाउस देखने जाएंगे, जिस लाइट हाउस को तुम बचपन में देखना चाहते थे कल हम वहाँ जाएंगे। और अब ये जो इनके बच्चे हैं ये बड़े हो चुके हैं, अब इन्हें लाइट हाउस देखने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन चूंकि अपने फादर को मना नहीं करना चाहते तो ये इस बात के लिए रेडी हो जाते हैं। अगले दिन मिस्टर रैमसे और जेम्स और उनके जो बाकी के बच्चे हैं वो सभी लाइट हाउस जाते हैं और जेम्स जो है वो नाव चला रहा होता है। समुद्र को क्रॉस करके वो उस लाइट हाउस पे पहुंचते हैं और मिस्टर रैमसे जो हैं वो इस बात से बड़े खुश होते हैं कि आखिरकार वो ये लाइट हाउस आ चुके हैं।
इसकी खुशी का कारण क्या है? तो फ्रेंड्स, दस साल पहले जेम्स ने ज़िद की थी कि वो लाइट हाउस जाना चाहता है, लेकिन तब वो लाइट हाउस नहीं जा पाए थे। मिस्टर Ramsay ने ही खुद मना कर दिया था और उनकी उनकी पत्नी से थोड़ी बहस हो गई थी। तो उन्हें लग रहा है कि चूंकि अब वो यहाँ वापस आए हैं, अपने बेटे को लेकर आए हैं, तो उन्हें ऐसी फीलिंग आ रही है मानो उन्होंने अपनी वाइफ से किया हुआ अपना प्रॉमिस पूरा कर लिया। और साथ ही वो जेम्स से कहते हैं कि तुमने बहुत अच्छी नाव चलाई, जेम्स की तारीफ़ करते हैं। और जेम्स को इस बात की बड़ी खुशी है कि उसके फादर ने उसकी तारीफ़ की, अपनी पूरी लाइफ में कभी भी उसके फादर ने उसकी तारीफ़ नहीं की थी, तो उसे भी बड़ा अच्छा लगता है और वो भी लाइट हाउस को देखने लगता है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। एक तरह से देखा जाए तो सबको सब कुछ मिल गया, यानी लिली ने अपनी पेंटिंग कंप्लीट कर ली, मिस्टर Ramsay ने अपनी वाइफ को दिया अपना वादा पूरा कर लिया, जेम्स अपने फादर के और भी ज़्यादा क्लोज आ गया। तो फ्रेंड्स, ये जो पूरी नॉवल है, ये कैरेक्टर्स और उनके बीच के रिलेशंस, उनके इमोशंस और फीलिंग्स सिर्फ इसी के अराउंड घूमती है। तो फ्रेंड्स, ये थी Virginia Woolf की novel to the lighthouse.